ना LIG flats बने ना EWS flats बने ये जाच DM को सौपी गई थी इस सारे मामले की और उसके बाद ये सारे तथे नियमों के तहट कि 118 EWS flats बनने थे 118 ही LIG flats बनने थे उपर की तरफ बनने थे लेकिन कुछ नहीं हुआ और आपको बताएं कि इस मामले में गाजेबाद आवास विकास के मुख्य अधिक्षर अभियंता राकेश चदर से एवीपी गंगा समवाद दाता शक्ति सिंग ने इस पूरे मामले पर बात की है उन्होंने बताया है कि बिल्डर को जो जमीन एलाट की गई थी उसमें उसे EWS के फ्लैट और एलाजी के फ्लैट उपर की तरफ बनाने थे नहीं बनाने के लिए उसने नक्सा पास कराया था जिसमें सर्तें थीं के गरीबों के लिए 118 नग एलाईजी मकान और 118 नग EWS मकान का निर्माड करना था जो के उसको उसी टावरों पर बना जाना है उसने उस टावरों को ऊपर बना नहीं रहा है जिसके संब्द में शिकायतें प्राप्त हो रहे हैं और उसकी सासने इस तरफ जाच चल रही है सर ऐसा इतना बड़ा प्रोजक्ट तयार हो गया तो आवास विकास के वो अधिकारी कौन सी थे जिननोंने इतना बड़ा उस बाहं नहीं गये मोके पर नहीं पहुँचे जाच नहीं की अखिर जांच क्यू उपर ही EWS उन्हीं टावरों पर उपर बनाने थे, जो कि जब बनने पर ही उस पर कारवाई की जा सकती है, उसकी मंसा किलियर नहीं, अब बाद में किलियर हुई कि कुछ ने जो उसको फेनिशिंग रोक उपर दे दिया, तो इसमें हमारे खंड के परसद इस्तर से विभिन इस के लिए के लिए मैं शक्ति से गर कि बाचीत आपने देख लिए हमने आपको कुछ तत्रथय दिखाये अब को सीधा शक्ति सी galaxy के पास लिए सब्ने हैं बादे समभाद दाता जो Сब्से जो को कवर कर रहे है इस वक्त हमारे सास्थ सीधा कनेक्ट हैं से आए शक्ति सिंग का रूप करते हैं शक्ति हमारे दर्शकों को बताईए कि कितने एरिया में ये फ्लैट्स बने हैं कितने एरिया में और कितने फ्लैट्स बनाने थे जो एक भी नहीं बने हैं कब से ये फ्लैट्स बन रहे थे कब ये मामला प्रकाश में आया ये भी बताई प्राइम लोकेशन है और यह जमीन जिस समय अनुबंद हुआ आवास विकास के अधिकारियों के साथ तो उसमें साफ कोर पे यह कहा गया था कि आपको EWS के यानि कि जो गरीबी रेखा वाले जो लोग हैं उनके लिए आपको 118 फ्लैट बनाने पड़ेंगे और आपको लाइजी यानि कि जो लाइजी गरीबी रेखा से कुछ थोड़ा सा उपर होते हैं उनके लिए भी यानि कि 236 फ्लैट आपको ऐसे बनाने पड़ेंगे जो कि आप गरीबी रेखा वालों को देंगे लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि इतना बड़ा प्रोजक्ट बन गया और इ जांच की बात करें तो गाजबात के जो जिलादिकारी हैं राकेश कुमार सिंग वो इसकी समय जांच कर रहे हैं और जांच करने के लिए जब टीम पहुंचती है तो वो भी यह देखती है कि इसने एक भी फ्लैट वहाँ पर नहीं बनाया वहीं अगर आवाज विकास के एक भी ऐसा फ्लैट नहीं बनाया जो कि अनुबंद में था यानि कि अनुबंद में साफ साफ करार था बिल्कुल ठीक है यह यह शिकायत किसने की लखनों में एक यह बाद जरूर बता दें दरश्कों को कि अगर हम बात की जाए इसमें शिकायत करता की तो शिकायत करता कोई और नहीं इसमें जो बीजेपी के जो नेता अनिल भराला उन्होंने शिकायत की थी वहीं एक वकील थे उन्होंने भी शिकायत की तो कहीं ना कहीं उस शिकायत के बाद ही इस पर जाच बैटी है लेकिन ग्उटकर जहने करें गिसे नश्चनालि के है कि कैसे का उलंगन किया गया उसको तोड़ा गया यह बिल्कु साफ़ाहिर है शक्ति आपने जितने तत्य बताए उन सबसे साफ़ाहिर है बहुत धन्यबाद आपका शक्ति से आप अगया एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी